हेलो दोस्तों, welcome back to my channel career employee. तो आप सभी के बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहे थे जब से मैंने होंडा टू व्हीलर ज्वाइन किया है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है, इसमें मेडिकल कैसे होता है, इसमें भर्ती कैसे होती है, इसमें सैलरी क्या मिलती है। तो मैंने सोचा इन सभी के क्वेश्चन एक वीडियो में पूरा कवर कर दिए जाएं, क्योंकि इसमें ज़्यादा झंझट रहता नहीं है, ना ही इसका कोई लंबा चौड़ा इतना प्रोसीजर चलता है जिससे अलग-अलग वीडियो बनाए कि सिलेक्शन कैसे होता है, मेडिकल कैसे होता है। सभी सब आपके डाउट इसी वीडियो में क्लियर कर दूंगा, इसलिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, पूरा लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी अलग वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। इतना मैं आपको आश्वासन दे सकता हूँ। और उसके बाद यहाँ पर, अ, पूरा जितने भी आपके क्वेश्चन रहेंगे पूरे इसी वीडियो में मैं कवर कर दूँगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपका जो सिलेक्शन है वो आपका यहाँ पर दो टाइप से हो जाता है, जैसे कि आपका डायरेक्ट भी हो जाता है और आपका यहाँ पर कैंपस से भी हो जाता है। तो यहाँ पर कैंपस से जब लगता है और डायरेक्ट कैसे होता है, डायरेक्ट होने के लिए और जो कैंपस वाले आते हैं वो भी सबसे पहले आते हैं यहाँ पर। ये जो कंपनी है यहाँ पे मैं वर्क कर रहा हूँ टप्पू कड़ा प्लांट में, और ये टू एफ कंपनी है। अर्थात मैं बात करूँ कि होंडा टू व्हीलर के इंडिया में चार प्लांट हैं। सबसे पहला जो प्लांट है इसका, अ, वो यहाँ पर है मानेसर में, ठीक है। और जो दूसरा प्लांट है वो यहाँ पर मानेसर हरियाणा में है। और जो दूसरा प्लांट है जिसमें मैं काम करता हूँ टप्पू कड़ा राजस्थान में है। तीसरा इसका जो प्लांट है वो है, अ, जो बेंगलोर में है, अ, कुछ नाम उसका है, तो वहाँ पे है तीसरा प्लांट। और जो चौथा प्लांट है वो है बिटलापुर राजस्थान, बिटलापुर गुजरात में। जो इसका पहला प्लांट बना था 2005-6 के समथिंग बना था, अ, इसमें, अ, मानेसर में। उसके बाद जो इसका ये दूसरा प्लांट है ये 2010-11 के समथिंग बना था जिसमें मैं हूँ। उसके बाद 2015 के समथिंग ये जो इसका तीसरा प्लांट है, अ, जो बेंगलोर वाला है वो बना था। और उसके बाद जो इसका, अ, लास्ट प्लांट है, जो चौथा प्लांट है 2018 के समथिंग, ये 18-19 में ये बिटलापुर राजस्थान में बना था। इंडिया में होंडा टू व्हीलर के चार प्लांट हैं और इन, अ, विश्व में तो बहुत सारे हैं, ठीक है, तो उससे हमें कोई मतलब नहीं है। इंडिया में चार प्लांट हैं और सभी में एक जैसा प्रोसीजर यहाँ पर फॉलो होता है, एक जैसा ही ड्रेस रहता है होंडा टू व्हीलर का।
और उसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि इसमें आपका जो डायरेक्ट भर्ती होता है वो या कैंपस वाले जो सबसे पहले आते हैं वो आते हैं जो ये प्लांट है जो टप्पू कड़ा वाला राजस्थान वाला प्लांट है, उसके लिए भर्ती के लिए सबसे पहले अलवर डिस्ट्रिक्ट में भिवाड़ी में जो टप्पू कड़ा पड़ता है वहाँ पर H D F C bank के पास एक गली है जिसके पास ही मैं रहता हूँ, ठीक है। तो वहाँ पर आपको आना रहता है अपने सभी डॉक्यूमेंट लेके, उनका एक ऑफिस है, वहाँ पर आपका पूरा प्रोसेस होता है। अगर आपका जो डायरेक्ट है, जैसे कि आपने रिज्यूम जमा किया उसके बाद आपको कॉल किया गया, या आप किसी तरीके से जुगाड़ से आ सकते हैं, इसमें जुगाड़ भी चलता है, ठीक है। तो उस तरीके से तो आपका जो प्रोसेस रहता है वो यहीं से होता है। जब आप कैंपस कहीं ज्वाइन करते हैं, ठीक है, तो आप कैंपस में जाते हैं और वहाँ आपका जो है वहाँ आपका जो प्रोसेस रहता है, जैसे कि इंटरव्यू हो गया, इंटरव्यू में आप सभी को पता है कि आपको कोई I S P C S की नौकरी नहीं दी जाएगी। दस महीने, सात महीने, ग्यारह महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, यही आपकी जॉबें रहती हैं, कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड जॉब। तो बस आपका यही सब पूछा जाता है कि आप घर में कितने, मतलब घर में कितने सदस्य हो, आप बड़े हो छोटे हो, पापा क्या करते हैं, और अपना बेसिक इंट्रोडक्शन, यही सब होता है। और उन्हें लगना चाहिए कि इस जो बंदे को नौकरी की ज़रूरत है। ऐसा नहीं है, देखो हर कंपनी चाहे वो सरकारी हो प्राइवेट हो कोई भी हो, आपकी ट्रेनिंग पे खर्चा होती है। आपकी दो चार दिन, पाँच दिन या दस दिन जो भी ट्रेनिंग चलता है उस पर आपका खर्चा होता, उनका खर्चा होता है। अब आप ट्रेनिंग ले लो, ठीक है, एसी में बैठ के आप आराम से हवा खा रहे हो, आराम से सब कर रहे हो, फिर ड्रेस व्रेस ले लिया, दो तीन हज़ार के कपड़े ले लिए और उसके बाद आप भाग जाओ, तो फिर कंपनी को लॉस होता है। इसलिए उन्हें लगना चाहिए कि इसे नौकरी की ज़रूरत है और ये करेगा, बस यही होता है इंटरव्यू में। पेपर में बहुत ही बेसिक पेपर आता है और आराम से एक नकल वकल चीटिंग वगैरह सब चलता है, तो उसमें कोई ख़ास आपका कोई हार्ड ऐसा नहीं आता है कि मतलब आप कर नहीं पाओ, सभी कर लेते हैं, जो भी जाता है वो कर लेता है। और उसके जिसे हिंदी पढ़ना आता है और लिखना आता है वो सब कर लेते हैं। उसके बाद क्या होता है कि आपका ये वहाँ होके डॉक्यूमेंट आपके रिज्यूम वगैरह सबमिट हो जाता है। आपके डॉक्यूमेंट जो टेंथ ट्वेल्थ की, टेंथ और आईटीआई की मार्कशीट हो गई, आधार कार्ड, पैन कार्ड हो गया, अप, अपना बैंक अकाउंट लगाना चाहते हैं तो वो भी लग जाता है। और ये टू व्हीलर है, इसमें जिस प्लांट में मैं हूँ यहाँ कंपलसरी कर रखा है कि आपका जो पुलिस वेरिफिकेशन है वो भी आपका होना चाहिए। और अगर आपने नहीं पुलिस वेरिफिकेशन होके नहीं आया तो आपका अप्लाई किया होना चाहिए, फ़ीस कटी होनी चाहिए और जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर होता है, जो नंबर आता है वो आपके पास होना चाहिए तो आपका काम चल जाता है। उसके बाद जो आपका कोविड वैक्सीन टू डोज जो आपके कंप्लीट होने चाहिए, तो ये सब आपके डॉक्यूमेंट होते हैं। तो ये आपके डॉक्यूमेंट वहाँ पर सबमिट होते हैं और उसके बाद क्या होता है कि आपका सिलेक्शन होता है। उसके बाद आपको वहाँ पर बताया जाता है कि कब आपको जाना है, तो उस हिसाब से या फिर आपको कॉल आता है तो उस हिसाब से आपको यहाँ आना रहता है। यहाँ टप्पू कड़ा ऑफिस पे यहाँ रिपोर्ट करना रहता है जिस तारीख को बताते हैं ये लोग उस तारीख को। उसके बाद आपको यहाँ आपके सभी डॉक्यूमेंट फिर से सबमिट होते हैं, ठीक है, अच्छे से, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होता है। इसके बाद क्या होता है कि आपको यहाँ पर एक बेसिक सा पेपर दिया जाता है जो कि सभी कर लेते हैं और वो खुद करवा देते हैं, ठीक है। तो ये सब जो यहाँ रहते हैं कॉन्ट्रैक्टर होते हैं वो करवा देते हैं। उसके बाद आपका यहाँ पर ये सब हो जाता है। उसके बाद उसके बाद क्या होता है कि जो आपका यहाँ पर प्रोसेस रहता है, आपसे एक ऑनलाइन फॉर्म भरवाया जाता है जो कि सीधे कंपनी में जाता है, कंपनी के एचआर को जाता है। तो वो उसके बाद जो आपके डॉक्यूमेंट हैं, ये पूरा यहाँ पर प्रोसेस होता है पहले दिन। दूसरे दिन जो मेरा हुआ है मैं वही बता रहा हूँ आपको, तो आप ये मत समझिएगा कि ये आपने कल बताया था ये हमारा आज ही हो गया, या जो चीज़ आपने आज बताई थी वो हमारी कल हुई। तो ये जो प्रोसेस होता है, प्रोसेस तो होता है, जो मेरा हुआ है वो आपका होगा। तो ये है कि एक दो दिन आपका इधर हो सकता है, जो चीज़ें मेरी दूसरे दिन हुई वो आपकी पहले दिन हो सकती हैं, ठीक है। लेकिन उनका भी एक सीक्वेंस रहता है, ninety nine point nine nine percent जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही होता है, ठीक है। तो क्या होता है कि उसके बाद वो आपको डॉक्यूमेंट बता देंगे कैसे कैसे आपको लगाने हैं। जैसे कि सबसे पहले आपका अपना ये डॉक्यूमेंट लगाना है, उसके बाद ये लगाना है, उसके बाद ये लगाना है। तो उस प्रकार से आपको अपने डॉक्यूमेंट सेट कर लेने हैं और सभी सेट करते हैं, एक दूसरे को देख के सभी सेट कर लेते हैं। तो कोई घबराने की ज़रूरत नहीं है कि मतलब कैसे होगा, सब कर लेते हैं। और उसके बाद क्या होता है कि आपका यहाँ पर दूसरे दिन आपको एक मेडिकल के लिए आपको यहाँ पर एक ही डॉक्टर बैठता है सुजुकी में, अच्छे से मेडिकल होता है, आपके पूरे कपड़े वपड़े उतरवा के और वेट भी किया जाता है, हाइट भी नापी जाती है, कलर विजन है और टूटा फूटा और उसके बाद प्राइवेट पार्ट तक चेक किए जाते हैं। बट यहाँ क्या था कि यहाँ ऐसा कुछ नहीं है और आपको मेडिकल के लिए एक डॉक्टर आएंगे कंपनी की तरफ से, और जो कि मैं आपको वीडियो बना के दे चुका हूँ कि किस प्रकार का डॉक्यूमेंट देते हैं। तो वो आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप देख लीजिएगा, ड्रेस के भी वीडियो पड़े हैं और सभी तरीके की वीडियो पड़े हैं और नहीं पड़े हैं तो जो आपको इस वीडियो के बाद अगर कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट करिएगा, मैं डेफिनेटली उस पर वीडियो बना दूँगा। उसके बाद क्या है कि जो है वो आपका मेडिकल करते हैं, मेडिकल में बस इतना ही देखते हैं कि आपका कोई अंग जो पार्ट रहेगा वो कटा पिटा नहीं होना चाहिए, जैसे जो ऊपर से दिख रहे हैं हाथ पैर और कुछ नहीं, प्राइवेट पार्ट भी कुछ नहीं। और उसके बाद आपका वजन, आपका वजन जो मेरे अकॉर्डिंग है, जो यहाँ पर जब मैं भर्ती हुआ तब लिया गया था सैंतालीस किलो से ऊपर वाले सभी यहाँ पर क्वालिफाई कर दिए गए थे। जबकि नोटिफिकेशन में और कैंपस में आपको बताया जाएगा कि 50 किलो से नीचे वाले नहीं जाएं, कम से कम 50 किलो वजन होना चाहिए। बट क्या हुआ था कि यहाँ पर सैंतालीस किलो से ऊपर जितने भी थे, हो सकता है उनका लक भी हो, और एक नहीं सैंतालीस किलो का एक हो उसे पास कर दिया गया था। कई लड़के थे, मेरा 80 लड़कों का ग्रुप था, जिसमें करीब छः सात आठ ऐसे होंगे जिनके सैंतालीस किलो वजन था, ठीक है, तो वो सभी पास कर दिए गए थे। और मैं बताऊं तो मेरा खुद इक्यावन किलो के समथिंग था और इक्यावन साढ़े इक्यावन किलो था, बट मैंने कुछ केले वेले खा लिए थे क्योंकि मैं खुद डाउट में था कि शायद पचास किलो से कम ना हो जाए, तो फिर मेरा साढ़े बावन किलो वज़न वहाँ पर हो गया था। तो इस प्रकार से अगर आपका एक दो किलो कम है तो आप कोई टेंशन नहीं है, आप आराम से खा पी लो तो आपका आराम से हो जाता है। और सैंतालीस किलो से नीचे वाले सभी डिसक्वालीफाई किए गए थे, एक लड़का क्वाली डिसक्वालीफाई हुआ था। उसके बाद आपकी उंगली जो है वो और जो आपके अंग हैं जैसे कि हाथ पैर हैं वो आपके कटे नहीं होने चाहिए। कटे का मतलब ऐसा नहीं है कि मतलब आपका कोई ब्लेड से कट लग गया था तो वो आपका जुड़ चुका है, ऐसा वाला कट नहीं जैसे कि किसी की एक उंगली नहीं होती है या आधी उंगली नहीं होती है, तो उस प्रकार का आपका अगर कोई शरीर में दिक्कत है तो आपका यहाँ पर नहीं होगा, डिसक्वालीफाई कर दिए जाओगे आप। तो इस प्रकार से आपका मेडिकल होता है, बस दो ही चीज़ें चेक की जाती हैं ऊपर से। हाँ, और एक चीज़ और चेक की जाती है वो है डिस्टेंस विजन। डिस्टेंस विजन आपको चेक किया जाएगा, आपको दूर खड़ा करके आपको पता ही होगा, और जो आपका जो रहेगा एक आंख ऐसे बंद करा के और एक हाथ से पढ़वाएंगे वो जो ए बी सी डी लिखी रहती हैं, तो वो आपको पढ़ना है। आपका कोई ज़रूरी नहीं है कि सिक्स बाई सिक्स आपको होना चाहिए, आपके सिक्स बाई नाइन भी है तो आराम से आपका हो जाएगा। और अगर किसी को ऐसी कोई दिक्कत लगती है तो आप कमेंट करके बताइएगा, मैं कुछ जुगाड़ बता दूंगा, ठीक है। बहुत से लड़के थे जिनका अच्छे से वो नहीं पढ़ पाते थे, लेकिन उनका हो गया। कैसे हो गया वो मैं आपको बता दूँगा एक छोटा सा वीडियो बना के। तो अगर किसी को दिक्कत है तो आप बताइएगा, सिक्स बाई नाइन तक तो अगर है आपका तो आपका ऐसे ही चल जाएगा, कोई टेंशन नहीं है। उसके बाद क्या है कि आपका आँखें और आपका वेट और आपके जो शरीर है वो आपका कटा पिटा नहीं होना चाहिए। तो ये तीन चीज़ें यहाँ पर मेडिकल में चेक की जाती हैं। आपका मेडिकल अगर इतनी ची, तीन चीज़ें आपकी फुलफिल करते हो तो आपका यहाँ पर मेडिकल क्वालिफाई। उसके अगले दिन आपको यहाँ पर क्या किया जाता है कि आपको यहाँ पर ड्रेस वगैरह दे दिया जाता है। ड्रेस में इनके पास कोई ज़्यादा सामान नहीं रहता है। सुजुकी में काफ़ी देते हैं, जैसे कि वो सेफ्टी जैकेट देते हैं, ड्रेस और हेलमेट, टोपी, बोतल और यहाँ पर काफ़ी चीज़ें वहाँ पर देते हैं। बट यहाँ पर आपको दो शर्ट, दो पैंट, सेफ्टी शूज और टोपी, चार चीज़ें ही आपको यहाँ पर दी जाएंगी। और उसके बाद सुजुकी में अलग-अलग टाइप की आपको ड्रेसें देखने को मिलेंगी। किसी को टी शर्टें देंगे, किसी को हाफ शर्ट देंगे और किसी को जो है वो फुल शर्ट देंगे, किसी को किसी तरीके के शूज़ देंगे। और जैसे कि सुजुकी मोटर गुजरात में मेरे शूज़ एकदम पार्टी वाले थे, बहुत ही हल्के थे, लोहा वोहा नहीं लगा था, सेफ्टी शूज़ वो नहीं थे, हालांकि मेरा काम भी वैसा नहीं था। तो अलग-अलग तरीके के देंगे, हेलमेट भी अलग-अलग तरीके के होंगे, ठीक है। बट यहाँ क्या है कि यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, सभी को एकदम बराबर सब कुछ मिलेगा। और उसके बाद आपका यहाँ पर जो है वो ड्रेस मिल जाएगा। और कंपनी में इसमें मोबाइल अलाउ नहीं है, आपको लॉकर नहीं दिया जाता है। आप सादा बिना कैमरा वाला फ़ोन ले जा सकते हैं कंपनी में, और एंड्रॉयड फ़ोन अलाउ नहीं है, और वो सादा फ़ोन अपने पास ही रख सकते हैं। और उसके बाद क्या है कि आपको बोल दिया जाएगा कि साढ़े आठ बजे आपको कंपनी के गेट पे पहुंचना है, पंचिंग गेट पे। तो आपको साढ़े आठ बजे अगले दिन वहाँ पर जनरल शिफ्ट में पहुंचना है, साढ़े आठ बजे। वहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्टर होंगे वो आपको वहाँ पर खुद ही मिलेंगे। और उसके बाद आपके यहाँ पर जो है वो रजिस्टर में पहले दिन आपका पंचिंग कार्ड नहीं बना होगा। इसमें दो कार्ड होते हैं, एक आईडी कार्ड होता है, एक पंचिंग कार्ड होता है। और जबकि सुजुकी में जो आईडी कार्ड होता था उसी से पंच हो जाता था, बट यहाँ क्या है कि आई आईडी कार्ड अलग है, पंचिंग कार्ड अलग है, होंडा फोर व्हीलर हो या टू व्हीलर हो। तो क्या है कि आपका वहाँ पर पहले दिन पंचिंग कार्ड नहीं होता है तो रजिस्टर में लिखवा के सिक्योरिटी के पास आपकी एंट्री करवाई जाती है। उसके बाद आपका पंचिंग कार्ड बनता है, अंदर जाके आपका ट्रेनिंग चलता है। तीन दिन मेरा ट्रेनिंग जो है वो चला था, जिसमें सेफ्टी से रिलेटेड, कल्चर से रिलेटेड और ये जो है क्या कहते हैं उसे, पर्यावरण से रिलेटेड इन्वायरमेंट की ट्रेनिंग हुई थी। और उसके बाद जो आपको डिपार्टमेंट मिल जाता है, जैसा कि मेरा जो इसमें डिपार्टमेंट है बी क्यू है, जो ड्राइविंग लाइसेंस वाले होते हैं उन्हें बी क्यू में दिया गया था। व्हीकल क्वालिटी में क्वालिटी चेक करना रहता है जब गाड़ी बन जाती है, उसके बाद कोई डिफेक्ट वगैरह होता है तो वो पकड़ना रहता है। तो मेरे पास डीएल थी तो मुझे ये वाला डिपार्टमेंट दिया गया था। तो उसके बाद आपको वहाँ पर जो है आपका डिपार्टमेंट मिल जाता है, फिर डिपार्टमेंट में एक दिन आपकी ट्रेनिंग होती है। तो यहाँ पर टोटल चार ही दिन की ट्रेनिंग होती है, चार दिन में आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा, लाइन पे भेज दिया जाएगा। पर लाइन पे एक दो दिन आपको जैसे भी रहेगा काम वैसे आपको वहाँ पर पुराने जो Employee रहेंगे उनके साथ आपको सीखने के लिए किया जाएगा। आपसे वो काम भी करवाएंगे, सिखाएंगे भी, तो इस तरीके से आपको सिखाएंगे। और हालांकि ऐसा नहीं है कि सुजुकी में सुजुकी में तो साफ ही कह देते हैं कि जब तक सीख ना जाओ कुछ करना नहीं है, बट यहाँ नहीं है, सुजुकी की बात ही अलग है। हालांकि सैलरी वहाँ से थोड़ी ज़्यादा है, बट क्या है कि जो ज़्यादातर लड़के वहीं से करके आते हैं, यहाँ करते हैं, बट वहाँ की याद सबको आती है। वहाँ का थोड़ा माहौल ख़राब है, बाकी कंपनी बहुत अच्छी है और मुझे भी बहुत अच्छी लगती है। और जितने भी लड़के वहाँ से करके आए हैं, जिनसे बात करोगे सभी को वो कंपनी बहुत अच्छी लगती है। और वहाँ एक अलग ही टाइप का अनुशासन रहता है, अलग ही टाइप का वो कंपनी है। बट यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, वहाँ आप छुट्टी मार लोगे तो आपका अटेंडेंस रिवार्ड कटेगा, और अगर जो सुपरवाइज़र है आपका सही है तो आप बाद में कई बार मैंने छुट्टियाँ मारी और बाद में भी जो है वो हमारी छुट्टी लीव कार्ड भर दिया गया। बट यहाँ क्या है, अगर तीन चार छुट्टियाँ एक साथ मार लोगे तो आपका क्लियरेंस ही करवा देंगे, आपको घर भेज देंगे। तो उतना अनुशासन नहीं है। ऊपर से अगर आपको वहाँ कोई दिक्कत आती है तो सुपरवाइज़र अपने हाथ से वो काम कर देगा। बट यहाँ क्या है, सुपरवाइज़र घूमते ही रहेगा, यहाँ कोई टेंशन नहीं है। अगर तुमसे तुम्हारा काम है तो तुम ही करो, गलत करो या सही करो, गलत करोगे तो पनिशमेंट मिलेगा, ठीक है, और सही करोगे तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है। तो इस टाइप का ये कंपनी रहता है। इसके बाद आपका वहाँ पर ट्रेनिंग चलता है, आपका काम चलता है, पंचिंग कार्ड वगैरह बन जाता है, आपको सब कुछ बता दिया जाता है। तो ये पूरा इसका प्रोसेस रहता है। और सैलरी के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर आपकी जो पी एफ पी एफ कट के जो आपकी सी टी सी सैलरी रहती है वो उन्नीस हज़ार छः सौ साठ रुपये रहती है। जो आपकी पी एफ वगैरह, ईसाई, कैंटीन ये कट के, बस की सुविधा टू व्हीलर में नहीं है, फोर व्हीलर में है। मैं टू व्हीलर में इस समय हूँ, फोर व्हीलर से मैंने रिजाइन कर दिया था।
तो वो काफ़ी पहले मैंने किया है, उसके भी वीडियो और सब कुछ आपको चैनल पे मिल जाएगा। और उसके बाद इसमें बस की सुविधा नहीं है, इसमें जो आपकी सैलरी है इसमें ग्यारह महीने का कॉन्ट्रैक्ट रहता है। इसमें जो आपकी कट कटा के सैलरी, इन हैंड सैलरी जिसे बोलते हैं, वो अट्ठारह हज़ार एक सौ साठ रुपये आपकी आएगी बिना ओटी की। ओवर टाइम इसमें एक सौ पैंतालीस रुपये प्रति घंटा चलता है, तो कभी-कभी ओवर टाइम भी चलता है। जैसे कि जब से मैं कर रहा हूँ, मेरा डेली कभी आधा घंटा कभी एक घंटा लग रहा है और वो मुझे रुकना पड़ता है। हालांकि मैं ओवर टाइम नहीं करता हूँ, बट जो मुझे सिखाते हैं वो यहीं के अलवर के ही हैं, जो हमारे सीनियर हैं, और वो आ, क्या है कि अपने दोस्तों के साथ चले जाते हैं। अगर वो वैसे जाएंगे तो फिर उनके दोस्त चले जाएंगे तो उन्हें अस्सी रुपये करीब जो है वो किराया लगेगा, इसलिए वो नहीं रुकते। कहते हैं कि जितना मैं एक आधा एक घंटे में ओवर टाइम में कमाऊँगा और उतना उससे ज़्यादा मैं यहाँ पर जो है हमारा किराया लग जाएगा, ऊपर से तीन घंटे लेट मैं घर पहुँचूँगा और बसों में धक्का खाऊँगा, इसलिए वो मुझे करके जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर ओवर टाइम लगता है। I hope आप सभी के सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। अगर आपका कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, इंस्टाग्राम पे मैसेज करिएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।